Hey guys, welcome back to my YouTube channel Stitch by Radhika. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं ये ब्लैक कलर की ड्रेस एंड इसके जो नीचे ट्राउज़र है इसको मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आज की वीडियो में इसकी कंप्लीट cutting और स्टिचिंग होने वाली है इस ड्रेस की। तो इसके लिए जो है मैंने यहाँ पे वेलवेट का जो है ये ब्लैक कलर का कपड़ा लिया हुआ है और ये कपड़ा जो है ये तीन मीटर है और इसके अंदर जो है हमने अस्तर यूज़ किया है जो कि हमारा अस्सी सेंटीमीटर है और ये नॉर्मल सी चीज़ें जो हमें ज़रूरत पड़ने वाली है। तो सबसे पहले हम करेंगे यहाँ पे बॉटम पार्ट की cutting, यानी कि जो हमारा घेर है जिसको हम अम्ब्रेला कट करने वाले हैं, सबसे पहले हम उसकी cutting करेंगे और उसके बाद जो है हम टॉप पार्ट की cutting करेंगे। तो सबसे पहले हमने जो है यहाँ पे वेलवेट का जो कपड़ा है इसको इस तरीके से डबल फोल्ड कर रखा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है हमने इस तरीके से डबल कर लिया है कपड़े को, ठीक है। अच्छा, अगर आप डबल में पूरी लेंथ को मेज़र करके आप गोलाई इसका देना चाहते हैं तो आप इस तरीके से दे सकते हैं, नहीं तो आप जो है यहाँ पे फोर फोल्ड करके भी इसको ईजिली दे सकते हैं। मैं आज जो आपके साथ शेयर करूँगी वो आपको फोर फोल्ड में करना बताऊँगी। तो हमने जो है पहले इस तरीके से इसको डबल किया था। अब एक साइड से हमें जो है एक कोना पकड़ना है और सिंपली जो है इसको उठा के इस तरीके से दूसरे कोने से मिला देना है और ये कुछ जो है इस तरीके से ये जो हमारा समोसे की जो शेप होती है इस तरीके से हो जाएगा। अब जो बीच में झोल है इसको बिल्कुल बराबर कर लेंगे इस तरीके से निकाल कर। अब ये ऊपर साइड जो है हम कमर का मेज़रमेंट लेंगे और नीचे की साइड हमारा जो है घेर रहेगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये जो है इस तरीके से आपका शेप आ जाएगा। और आपको जो कमर का मेज़रमेंट लेना है ये ऊपर वाली साइड यानी कि कोने पे लेना है। तो यहाँ पर जो है इस तरीके से मैंने यहाँ पे दस इंच को जो है इस तरीके से मेज़र किया हुआ है। यहाँ पर आपको बस उतना यहाँ पे मेज़र करना है जहाँ पर आपके कमर का जो मेज़रमेंट है वो आराम से आ जाए, ठीक है। तो हम जो है यहाँ पे इस तरीके से एक बार मेज़र कर लेंगे कि हमारा जो कमर का मेज़रमेंट है वो आ रहा है नहीं, तो ये ज़्यादा हो रहा है तो हम थोड़ा सा इसको और कम कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कमर की मेज़रमेंट की तो ये ट्वेंटी एट है, जिसका हम फोर पार्ट करेंगे तो वो आएगा हमारा सेवन इंच। और इसमें जो है हमने पॉइंट फाइव जो है यहाँ पे एक्स्ट्रा लिया हुआ है मार्जिन के लिए, यानी कि आधा इंच मार्जिन के लिए हमने एक्स्ट्रा लिया है, तो साढ़े सात जो है ये टोटल हो जाएगा। अब जो है हमें यहाँ पे लेना है बॉटम पार्ट का मेज़रमेंट। तो देखिए हमारी जो टोटल लेंथ है वो है साढ़े बावन इंच, यानी कि fifty two point five inch. Total length में से हमें क्या करना है, टॉप पार्ट को माइनस कर देना है, तो हमारा जो है यहाँ पे बॉटम पार्ट आ जाएगा, ठीक है। नहीं तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। ऊपर के लिए मैंने इंची टिप जो है ये निकाल के रखा है जितना हमारा टॉप पार्ट है, ठीक है। उसके बाद टोटल मेज़रमेंट आप ले लीजिए। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैंने टोटल मेज़रमेंट जो है वो ले लिया है और उसमें आप मार्जिन लेना मत भूलिएगा, एक इंच तक आप जो है मार्जिन ले सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पर जो है टोटल बॉटम पार्ट की लेंथ की बात करें तो ये हमारी आएगी थर्टी नाइन, जिसमें हमने एक इंच प्लस किया था तो फोर्टी जो है हमारी ये बॉटम पार्ट की लेंथ है विद मार्जिन।
ठीक है, तो इसकी जो आप लेंथ की बात करें तो ये फोर्टी इंच है। आई होप यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। अच्छा, अब जो है हम यहाँ पे सिंपली इसकी कर देंगे cutting. तो यहाँ पर आपको कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। देखिए बस केवल हमने क्या किया, टॉप पार्ट को जो है वो माइनस कर दिया तो हमारी बॉटम पार्ट की लेंथ आ गई और उसमें जो है हमने एक इंच प्लस कर दिया क्योंकि हमें उसमें मार्जिन भी चाहिए। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा जो है ये टॉप पार्ट हमने कट कर लिया है। तो आप जो है इसको हम इस तरीके से अगर हम ओपन करेंगे तो इस तरीके से इसका ये लुक आ जाएगा डबल में। ठीक है, आप चाहते तो इस डबल में भी, भी इसकी जो है cutting कर सकते थे इजीली, लेकिन अगर आप चाहें तो फोर फोल्ड में भी इजीली कर सकते हैं। अच्छा, अब जो हमारे पास कपड़ा बचा हुआ है साइड से, अब उनमें से जो है हम इस तरीके से स्लीव्स निकाल लेंगे। तो हमें जो यहाँ पे स्लीव्स की लेंथ रखनी है वो हमें फुल रखनी है, यहाँ पे थोड़ी सी चुन्नटें आ जाए इस तरीके से रखनी है। तो हमने जो है कपड़े को इस तरीके से कर लिया है फोर फोल्ड। आपको जहाँ से भी लग रहा है क्योंकि कपड़े जो है वो साइड से बच जाता है, वेलवेट कपड़े में काफ़ी मार्जिन होता है। ठीक है, तो आप यहाँ पे से जो है आपको तीन इंच इस साइड से डाउन करना है ओपन वाली साइड से। अच्छा, उससे पहले हम लेंथ यहाँ पे मेज़र कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है ट्वेंटी सिक्स यानी कि टोटल लेंथ ट्वेंटी सिक्स रखी है, जिसमें से हमारी जो है तैयार लेंथ है वो है हमारी साढ़े चौबीस यानी कि जिसमें हमने डेढ़ इंच मार्जिन लिया है। एक इंच हम नीचे की साइड फोल्ड करेंगे, आधा इंच ऊपर की तरफ दबाने के लिए चाहिए। ठीक है, अब हम यहाँ पे जो है इस तरीके से सिंपली यहाँ पे शेप दे देंगे और नीचे की साइड जो है हमारी फिटिंग है वो है यहाँ पे चार इंच की और इसमें हमें जो है यहाँ पे डेढ़ इंच मार्जिन ले रहे हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ पे एक इंच ले सकते हैं, दो इंच ले सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। एंड इसके बाद जो है हम सिंपली यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे एंड फाइनली हम इसकी कर लेंगे cutting. तो लीजिए हमारी जो स्लीव्स है इसकी cutting कंप्लीट हो चुकी है। अब हमें करनी है टॉप पार्ट की cutting. टॉप पार्ट की cutting हमने लास्ट में इसलिए करी है क्योंकि हमें जो है यहाँ पे बचा हुआ कपड़ा है हम उसी में से टॉप पार्ट को निकालने वाले हैं। तो हमने इस तरीके से इसको कर लिया है डबल फोल्ड और यहाँ पर इसको इस तरीके से उसके बाद फोर फोल्ड हो गया ये, ठीक है, क्योंकि पहले डबल था उसके बाद एक और डबल किया तो ये फोर फोल्ड हो गया। तो हमें यहाँ पे जो है नेक की लेंथ रखनी है वो रखनी है तीन इंच, सॉरी विड्थ तीन इंच रखनी है। टोटल मुड्डे की अगर हम बात करें तो वो हमारे मुड्डे रहेंगे साढ़े पाँच इंच के। आर्म होल की बात करें तो आर्म होल हम रखेंगे यहाँ पे सिक्स इंच, यानी कि छः इंच के आर्म होल रहेंगे। एंड फाइनली इस तरीके से हम इसको स्ट्रेट कर लेंगे।
अच्छा, अब अगर हम बात करें यहाँ पे चेस्ट के मेज़रमेंट की, तो चेस्ट है हमारा थर्टी टू, जिसका हम फोर पार्ट करेंगे तो आएगा हमारा एट इंच, जिसमें हम जो है डेढ़ इंच के करीब मार्जिन ले लेंगे। आप डेढ़ इंच एक इंच जो भी लेना चाहें, लेकिन मैं यहाँ पे एक इंच ले रही हूँ, ठीक है। वैसे अगर आप डेढ़ इंच लें तो ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि मैंने मेरे को यहाँ पे ज़्यादा मार्जिन नहीं चाहिए था, इसलिए मैंने एक इंच लिया। एंड इसी तरीके से हम कमर का मेज़रमेंट ले लेंगे। कमर हमारी ट्वेंटी एट है, जिसका हम फोर पार्ट करेंगे तो सेवन इंच आएगा, जिसमें हम एक इंच प्लस करेंगे, क्योंकि हम जो है यहाँ पे प्लेटें डालने वाले हैं, और एक इंच प्लस करेंगे हम मार्जिन के लिए, जिस तरीके से हमने ऊपर मार्जिन लिया था, तो नौ इंच जो है ये नीचे का तैयार रहेगा, ठीक है। अब जो हमने यहाँ पे फाइनल निशान लगाए हुए हैं उनको स्ट्रेट कर लेंगे इस तरीके से। और यहाँ पर जो हमने आर्म होल को एक बॉक्स बनाया था, वहाँ पर हमें इस तरीके से गोलाई देनी है सवा इंच की। एंड फाइनली हम इसकी कर लेंगे cutting. अब जो भी निशान लगाए हैं उस पर जो है हमें सिंपली cutting कर लेनी है, इसमें और कुछ नहीं करना है। तो अब जो है हम यहाँ पे लेंथ का मेज़रमेंट जो कर लेंगे लास्ट में, तो यहाँ पर तैयार जो है वो साढ़े तेरह इंच है, जिसमें से हम जो है यहाँ पे डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे, आधा इंच ऊपर दबाने के लिए, आधा इंच नीचे दबाने के लिए, और आधा इंच जो है हम Princess cutting करेंगे तो उसमें मुझे लगता है कि थोड़ा चला जाता है कपड़ा साइड से, तो बाद में उसको बराबर कर देते हैं हम, ठीक है। तो अगर आपको लगता है आपका नहीं जाता है तो आप बस एक इंच एक्स्ट्रा लीजिए। अगर आपको लगता है कि Princess cut में आपको अभी कपड़ा जाता है एक्स्ट्रा, तो आप डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ले सकते हैं। एंड फाइनली इस तरीके से हम स्ट्रेट कर देंगे एंड इसके बाद जो है हम इसकी cutting कर लेंगे। अच्छा, अब जो हमारे पास ये साइड से कपड़ा बचा हुआ है, अब इसी में से जो है हम यहाँ पे अस्तर रख कर इसकी cutting कर लेंगे मेन फैब्रिक पे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे भी कपड़ा इस साइड से आप देख सकते हैं बहुत कम बचा हुआ है, लेकिन हाँ आप जो है इस तरीके से इसको फिक्स करके जो है आप cutting कर सकते हैं। तो हमारा जो है इस तरीके से टॉप पार्ट जो है यहाँ से निकल जाएंगे। तो आप देख सकते हैं एक पार्ट हमारा निकल गया। अब जो है दूसरा पार्ट भी हम इसी तरीके से निकाल लेंगे। मतलब जहाँ से भी आपको लग रहा है कि कपड़े से निकल जाएगा तो आप जो है साइड साइड से जो कपड़े बच जाते हैं काफ़ी, तो उसको वेस्ट नहीं करना है, आप इजीली इस तरीके से जो टॉप पार्ट है उसको निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे दोनों पार्ट निकल लिए हैं और हमने ले लिया है बैक पार्ट, मतलब निकाल लिए हैं। अच्छा, तो बैक पार्ट की हमने ली है यहाँ पे विड्थ ली है तीन इंच और लेंथ भी तीन इंच, यानी कि लंबाई चौड़ाई तीन इंच ली है हमने बैक पार्ट की, ठीक है। तो यहाँ पर जो है सिंपली इस नेक की cutting कर देंगे। और दूसरी चीज़ हमें यहाँ पे करनी है बैक पार्ट में, जो कि हमें डालनी है प्लेटें। तो इस साइड से हम साढ़े तीन पे मार्क करेंगे एंड लेंथ जो हमें रखनी है इस प्लेट की वो रखनी है हमें यहाँ पे सिक्स इंच।
और सिंपली इसको स्ट्रेट कर देंगे और इसको थोड़ा डार्क करेंगे जिससे दूसरी साइड भी ये छप जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा बैक पार्ट जो है ये कट हो चुका है। अब हम करेंगे यहाँ पे फ्रंट पार्ट जिसका हमें नेक कट करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इस तरीके से जो है यहाँ पे अंदर के लिए गहराई देंगे, जो कि हम देंगे आधे इंच की। और यहाँ पे भी नेक की जो हमें विड्थ रखनी है वो तीन इंच रखेंगे। लेंथ की बात करें तो यहाँ पर जो है नेक की लेंथ हम रखेंगे साढ़े तीन इंच। बस हमने आधा इंच जो है बस एक्स्ट्रा किया हुआ है फ्रंट वाले में, ठीक है। और इसको जो है हम इस तरीके से शेप दे देंगे गोलाई का और सिंपली इसकी cutting कर देंगे, ठीक है। और इसके बाद जो है हम यहाँ पे नौ इंच पे इस तरीके से मार्क करेंगे। और इस साइड से हमें लेना है यहाँ पे चार इंच, क्योंकि हमें अभी जो है यहाँ पे Princess cut कर रहे हैं इसे, ठीक है। नौ इंच हमने लंबाई लिया और इस साइड से हमने चार इंच लिया है, क्लियर। अच्छा, अब जो है हमें यहाँ पे नीचे से जो है यहाँ पे चार इंच पे निशान लगाना है। अच्छा, अब जो है यहाँ पे यहाँ से हमें इस तरीके से जो है शेप देते हुए जाना है नीचे की तरफ को, ठीक है। एंड नीचे साइड से हमें आगे की तरफ इस तरीके से एक इंच लेना है। एंड यहाँ पर जो है इसकी लंबाई रखनी है हमें यहाँ पे तीन इंच। एंड इस तरीके से हमें जो है यहाँ पे शेप दे देना है। एंड फाइनली हम कर लेंगे इसकी cutting. अच्छा, मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ, मैंने यहाँ पे जो है यहाँ पे साइड से इस तरीके से अभी cutting नहीं की है, जो कि छांट लगता है। तो आप जो है पहले छांट लगा लीजिए एंड इसके बाद जो है आप कट करिएगा, ठीक है। और ये जो छांट लगता है ये फ्रंट वाले में ही आपको लगाना होता है, बैक में आप मत लगा लीजिएगा। तो आप देख सकते हैं मैं इसे बाद में कर रही हूँ क्योंकि मुझे पहले करना चाहिए था, मैं भूल गई थी। कोई नहीं, आप जो है पहले कर लीजिए चाहे बाद में, दोनों में एक ही चीज़ आएगी, ठीक है। तो ये लीजिए हमारी फ्रंट पार्ट की cutting जो है वो कंप्लीट हो गई। तो cutting जो है वो कंप्लीट हो चुकी है यहाँ पे top part and bottom part की, ठीक है। अब करेंगे हम सिंपल इसकी Stiching. तो Stiching करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे स्टिच करेंगे बैक पार्ट को, यानी कि टॉप पार्ट के बैक पार्ट को। तो हमने जो है इस तरीके से सबसे पहले नीचे अस्तर रखा हुआ है और उसके ऊपर जो है हमने यहाँ पे मेन फैब्रिक को रखा है उल्टा करके, ठीक है। एंड इस तरीके से हम जो है यहाँ पे उल्टा करके इसके जो मुड्डे हैं इसको ज्वाइंट कर लेंगे इस तरीके से, यानी कि सिलाई लगा लेंगे। अच्छा, तो यहाँ पे जो है इस तरीके से मुड्डे से जो है ये हमारा अस्तर अटैच हो चुका है। अब इसको हमने जो है सीधी तरफ के लिए पलट दिया है। एंड इसी तरीके से आपको जो यहाँ पे फ्रंट वाला पार्ट है उसमें भी इसी तरीके से मुड्डे जो हैं वो अटैच करने हैं। अब इसके बाद जो है हम चारों तरफ से बस सिंपली इसको अस्तर से अटैच कर लेंगे। अस्तर से अटैच होने के बाद हमें यहाँ पे डालनी है प्लेटें। तो जो हमने प्लेटों के निशान लगाए थे उसी पे बस जो है हमें सिंपली इस तरीके से प्लेटें लगा लेनी है। कितनी चौड़ी प्लेटें डालनी है तो जितना आपने मार्जिन लिया हो उतनी चौड़ी आपको प्लेटें डालनी है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे करीब आधा इंच का जो है मार्जिन लिया था क्योंकि हमने डबल में ले रहे हैं, तो आधे इंच की जो है प्लेटें आप डाल लीजिएगा।
ठीक है, तो इस तरीके से हमारी जो प्लेटें हैं ये डल जाएंगी। तो ये हमारे बैक पार्ट जो है इस तरीके से बैक पार्ट जो है इस पर प्लेटें डल चुकी हैं। अब हमें इस पर नेक जो है इसको तैयार करना है। तो नेक पे हम सिंपली यहाँ पे जो है ये पट्टी लगा रहे हैं। तो इस तरीके से हमने जो है ये पट्टी लगा के इसको पाइपिंग को तैयार कर लिया है और हमारा जो बैक पार्ट है ये तैयार हो चुका है। अब हम करेंगे फ्रंट पार्ट की Stiching. तो फ्रंट पार्ट पे जो है हमने इस तरीके से सबसे पहले इसको जॉइंट कर लिया है अस्तर से और इसके बाद जो है हमें ये दोनों पार्ट जो हैं साइड वाले इस तरीके से अटैच कर लेने हैं। तो हमने रखा है सेंटर वाले पार्ट को इस तरीके से सीधा करके और इसके ऊपर जो है हमें साइड वाला पार्ट जो है इस तरीके से उल्टा करके हम रखेंगे और इसको स्टिच कर लेंगे। दोनों पार्ट में से कोई भी पार्ट आपको खींचना नहीं है। अगर आप खींचेंगे तो आपके हो सकता है झोल आ जाए, तो इसलिए आपको खींचना नहीं है, बस जैसा है वैसे ही रख के आपको सिंपली सिलाई लगा लेनी है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है इस तरीके से सिलाई लग चुकी है एंड इसी तरीके से जो है आपको दूसरा वाला पार्ट जो है उसको भी अटैच कर लेना है। तो ये लीजिए हमारे दोनों पार्ट जो है ये अटैच हो चुके हैं। अब हमें यहाँ पे नेक को तैयार करना है। अच्छा, उससे पहले हम यहाँ पे आपको लेंथ दिखा देती हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरी यहाँ पे चौदह इंच आ रही है। तो हमने जो है नेक के लिए पट्टी तैयार की हुई है जिसको हम इस तरीके से जो है सीधी तरफ से अटैच करेंगे और इसको इस तरीके से जो है पॉइंट भर का मार्जिन लेते हुए आपको अटैच कर लेना है। पट्टी अटैच होने के बाद आपको इस तरीके से छोटे छोटे कट लगा लेने हैं। ध्यान रखिएगा सिलाई पे ना लगे कट। उसके बाद हमें यहाँ पे कट लगाने के बाद जो है इस तरीके से मुड्डों को अटैच करना है और उसके बाद हम इसको पलटेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हमने जो हमारा बैक पार्ट है इसको उल्टा करके रखा है और इसके बाद जो है आपको यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। अच्छा, जब दोनों मुड्डे अटैच हो जाएं उसके बाद जो है हमारी जो फ्रंट वाली पट्टी थी जिसको हमने पलटा नहीं था, इसको हमने जो है इस तरीके से पलट लेना है और बाद में आप जो है इस पर तुरपन कर लीजिएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से जो है हमारा ये फ्रंट और बैक पैड जो है यानी कि टॉप पार्ट जो है ये तैयार हो चुका है। अब हमें यहाँ पे करनी है स्लीव्स को अटैच।
तो इस तरीके से हम इसको कर लेंगे ओपन और सिंपली जो है यहाँ पे हम स्लीव्स को अटैच कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर जो है मैंने आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ कि स्लीव्स को जो है वो किस तरीके से अटैच करते हैं। बस आपको यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखनी है, जो आपका सेंटर में आप स्लीव्स पे कट लगाएं वो वाला कट और जो आपका मुड्डे हैं वो वाला जो आपका निशान है वो दोनों जो है वो बराबर आए। और फ्रंट वाली साइड जिस तरीके से आपने आर्म होल की साइड कट का निशान लगाया था उसी तरीके से आपको जो है वो स्लीव्स पे भी कट का निशान लगा लेना है आगे की तरफ को, यानी कि छांट लगा लेना है, ठीक है। और सिंपली जो है इस तरीके से आपको स्टिच कर लेना है। एंड इसी तरीके से हमने जो है यहाँ पे दूसरी वाली स्लीव्स को भी तैयार किया हुआ है। अच्छा, तो अब जो है यहाँ पे हमें बस केवल करनी है फिटिंग। उससे पहले आप जो है यहाँ पे एक बार लेंथ जो है इसकी आप मेज़र कर लीजिएगा, कभी-कभी ऊपर नीचे हो जाता है क्योंकि Princess cut में कभी-कभी हो जाता है, तो आप उसको जो है एक बार चेक करके उसको आप बराबर कर लीजिएगा, ठीक है। अच्छा, अब जो है हम यहाँ पे फिटिंग करनी है, तो यहाँ पर जो है हम पहले एक साइड की फिटिंग कर लेंगे क्योंकि हमें एक साइड जो है वो कट लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इस तरीके से हमारी जो भी फिटिंग है इस तरीके से मैंने एक साइड की फिटिंग जो है इस पर निशान लगा लिया है। अब जो निशान लगाया है हमने फिटिंग का उसी पे जो है हम इस तरीके से सिंपली सिलाई लगा लेंगे, ठीक है। आप जो फिटिंग की सिलाई लगाएं वो कम से कम दो सिलाई ज़रूर लगाया करें, ठीक है। तो हमने जो है यहाँ पे इस तरीके से एक साइड की फिटिंग कर ली है। अब इस तरीके से जो है हमारा यहाँ पे जो बॉटम पार्ट है एक साइड से ओपन होगा और इसी तरीके से हमारा टॉप पार्ट भी एक साइड से ओपन है। अब सिंपली जो है आपको इस तरीके से पूरा को स्टिच कर लेना है, यानी कि पूरे को स्टिच करना है। कौन सी लैंग्वेज निकल रही है मेरी भी आज, ठीक है। तो इस तरीके से जो है ये बराबर करके आपको स्टिच करना है। और अगर आपका जो है वही थोड़ा सा भी बड़ा लग रहा है तो यहाँ पर जो है मेरा थोड़ा सा बड़ा था क्योंकि ये जो कपड़ा है ये थोड़ा तन गया था। तो इस तरीके से जो भी तना हुआ कपड़ा है मैं इसको यहाँ पर जो है इस तरीके से प्लेटों की तरह डाल दूँगी, जिससे लुक जो है काफ़ी और भी ज़्यादा प्यारा आया था। मुझे आइडिया भी नहीं था, बट हाँ इससे जो है लुक आपका प्यारा आया था। तो इसलिए अगर आपको प्लेट डालनी है तो आपको वहाँ पर जो है थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा भी ले सकते हैं, ठीक है। इससे भी लुक जो है काफ़ी अच्छा आता है। तो हमें जो है इस तरीके से बराबर करके बस सिंपली इसको पूरी गोलाई में अटैच कर देंगे और जो भी प्लेटें आएंगी उसको डाल देंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है हमारा ये तैयार हो चुका है। और यहाँ पर एक साइड की फिटिंग करने के बाद जो है जहाँ तक आपको फिटिंग लगानी है वहाँ तक आप फिटिंग लगा लीजिए और उसके बाद जो है आप इस तरीके से इसको चाक बना दीजिए, जिस तरीके से हम कुर्तियों में बनाते हैं, ठीक है। अच्छा, मैंने जो है इसमें साइड से कट लगाया हुआ है। अगर आप चाहते हैं इसको फ्रंट में लगाना या फिर और भी मतलब बिल्कुल साइड से लगाना चाहते हैं, ठीक है, तो आप जो है यहाँ पर पूरे की पहले फिटिंग कर लीजिए और उसके बाद जो है ये कट जो है वो आप सेंटर में लेके आ सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपका जो ये कट है वो सेंटर में आ जाएगा। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी और ये था इसका फाइनल लुक। तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरह की और भी वीडियोस के लिए। बाय बाय।